नवस्ते मित्रों मेरा नाम डॉक्टर गवरांग मोदी है और मैं ओंकोविन कैंसर सेंटर में एजर ओंको फिजी सेंटर हूं आज के इस वीडियो में हम देखेंगे के रेडियेशन थेरापी जो टेस्टिकुलर कैंसर में दी जाती है वो कब दी जाती है उसके एडवांटेजिस क्या है और उसके पोटेंशियल साड इफेक्स क्या क्या है हमने आगे की वीटियो में चो देखा उसके हिसाब से टेस्टियो के ऐसर दो प्रकार के होते हैं सेमिनुमा और नॉन सेमिनुमा जो रेडियेशन ठिराफ्य टेस्टियो के ऐसर में आती है वो depending upon the stage कौन से stage में है उसके इसाफ से होती है either we are dealing with the stage 1, stage 2, stage 3 or stage 4 उसके इसाफ से radiation therapy आएगी usually अगर stage 1 और stage 2 है तो उसमें हम radiation therapy देते हैं और कुछ-कुछ किस्वों में साथ में chemotherapy भी देते हैं what are the techniques of radiation therapy radiation therapy में जो basic technique है उसके इसाफ से 3D RT आती है IMRT है IGRT है ऐसे ऐसे various groups of techniques are available जिससे हम आजू-बाजी के जो tissue है उसको less damage पहुंचे और पेसंट को ज्यादा benefit हो ऐसा हम कर सकते हैं potential side effect की बात करें तो radiation therapy में जो भी structure जो उसके vicinity में है जो आजू-बाजू के structure है जैसे के यूरी ब्लेडर है रेक्टम है बतलब के जो पेसाब की थेली है आत का कुछ बाग है वहां पे थोड़ा irritation होगा तो पेसाब में थोड़ी जलन हो सकती है आत में जलन हो तो आगे जाके डाइरिया हो सकता है वह सब radiation therapy की बेजिक की बात करूं तो इस kind of therapy कि जो सिटी स्केर का जो एक मसीन होता है वहां पे patient को सुला देते हैं पहले से ही नाप ले लेते हैं कि कहां पे radiation therapy देते हैं कहां पे रेज देना हैंगी जैसे यूजवली लोग ऐसा समझते हैं कि radiation therapy का मतलब यह होता है कि कुछ गरम करके वो सेख करेंगे ऐसा नहीं होता है रेडियेशन थेरापी का मतलब आप सिंपल वासा में इसाम बोल सकते हो कि सिटी स्केर का मसीन है जिसको गैटरे बोलते हैं उसको पेशन को अंदर ले ले जा जाता है और उसके पाद पहले से ही तई किये गए जो माप दंड है उसके इसाब से कुछ रेज फैके जाते हैं वो रेज पेशन को दिखते रहे हैं तो यूजवली इत विल टेक 30-40 सेकंड फोर एनी रेडियेशन थेरापी फ्रेक्षान नमस्ते अतर।